आज डाउटनेट आप डाउटनेट पर अपने सभी गनित, रसायन, विज्ञान, भौतक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो खीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरंट वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउटनेट करें हलो दोस्तों, जैसा कि आप यहां पर देख रहे हो कि इस कोश्चन में दिया हुआ है कि समतलों विक्टर आड़ टू आई केप माइनस साथ जे के पलस चार के के बराबर तीन और विक्टर आड़ टू आई केप माइनस पान जे के पलस चार के के पलस ग्यारह बराबर जीरो के परतिछेदन और बिंदू टू आई के पलस जे के पलस त्री के के प से होकर जाने वाले समतल का समिकरण ग्याद की जे ठीक है मतलब हमें यहाँ पर दो सम्तल दे रखा है तो हमें वैसे सम्तल का सम्तल ग्याद करना है जो कि इन दोनों सम्तलों के पर छेदर बिंदू से होकर पास करता है और साथी साथ जो बिंदू यहाँ पर दे रखा है उस बिंदू से भी होकर पास करता है ठीक है तो हम सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे कि जो यहाँ पर समतल और बिंदू दे रखा है वो सदिस रूप में दे रखा है तो हम उसको पहले कार्तिय रूप में कनवर्ट करेंगे फिर उसके बाद हम जिस समतल का समिकरण पुछा गया है को हम उसी सम्तल करुकुन है कि यह जू सम्तल को घ्याद करेंगे ठीक है तो हम सबसे पदें माले ने रेख़्िक्त है और इसको हमाले रहाए तो इसका y निरसांग 1 हो जाएगा 3 into k-cap है तो इसका z निरसांग 3 हो जाएगा मतलब इस बिंदू को निरसांग क्या आगया 2,1,3 आगया ठीक है अब हम जो समतल दे रखे उसका कार्तिय रूप लिखते हैं तो यहाँ पर P1 क्या हो जाएगा तो P1 बराबर हो जाएगा यहाँ पर हम क्या करते हैं तो जो यहाँ पर सदीष रूप होता है उसमें जो वेक्टर R होता है उसका मान X I-cap पलस Y J-cap पलस Z-C-cap होता है तो वो put का कि जब हम इसको help करेंगे ते क्या आ जाएगा कार्तिय रूप में आ जाएगा तब हम यहाँ पर जो समतल है P1 P2 उसके सदीश रूप में वेक्टर R का मान X I cap Y J cap प्लस Z K cap का मान रख देंगे ठीक है यहाँ हम लीख दे रहे हैं कि वेक्टर R बराबर X I cap प्लस Y J cap प्लस Z K cap रखने पर रखने पर ठीक है तो अब यह P1 समतल का समिक्रण क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा 2X माइनस 7Y प्लस 4Z और यह जो 3 है तो इधर प्लस में ती सेट हैगा तो माइनस में हो जाएगा तो यह हो गया माइनस 3 बराबर 0 ठीक है इसी परकार यहाँ पर जो दुसरा समतल है P2 उसका समिक्रण हो जाएगा 3X माइनस 5Y प्लस 4Z और प्लस 11 बराबर 0 ठीक है तो अब हम यहाँ पर लिख सकते हैं आता समतल समतल P1 एवँ P2 P1 एवँ P2 के प्रतिछेदन बिंदू P1 एवँ P2 के प्रतिछेदन बिंदू प्रतिछेदन बिंदू से होकर प्रतिछेदन बिंदू से होकर जाने वाले समतल का समिक्रण समतल का समिक्रण समतल इसको हम कैपिटल P मान ले रहें ठीक है समतल का समिक्रण तो यह क्या हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा P1 प्लस लेमडा P2 बराबर 0 ठीक है तो P1 P2 का यहां पर मान रखेंगे तो यह हो जाएगा 2X माइनस 7Y 2X माइनस 7Y प्लस 4Z माइनस 3 प्लस लेमडा इंटू यह हो जाएगा हमारा 3X माइनस 5Y 3X माइनस 5Y प्लस 4Z प्लस 11 प्लस 4Z प्लस 11 बराबर 0 ठीक है तो यह हो जाएगा हमारा अब यह 2X प्लस 3 लेमडा X हो जाएगा तो X कुमन ले लेंगे तो यह हो जाएगा 2 प्लस 3 लेमडा इंटू X और यह माइनस 7Y और यह हो जाएगा माइनस 5 लेमडा Y तो यहां पर माइनस Y कुमन ले रहें तो यह हो जाएगा माइनस तो यह हो गया 7 प्लस 5 लेम्डा इन्टू आई और यह हो जाएगा 4Z अब प्लस 4Z लेम्डा तो यहाँ पर हम क्या करेंगे यहां से हम z कुमन ले लेंगे तो यह हो जाएगा 4 पलस 4 लेमडा इंटू जेड और यह हो जाएगा माइनस 3 और यह हो गया 11 लेमडा तो इसको हम एक सार लिख दें माइनस 3 पलस 11 लेमडा बराबर क्या हो गया? 0 हो गया ठीक है तो यह जो है समतल P का समिकरण आ गया समतल P का समिकरण ठीक है? समतल P का समिकरण आ गया इसको हम समिकरण 1 मान ले रहे हैं समिकरण 1 ठीक है? अब कोश्चन में यह दिया हुए जो समतल P है जो में समतल है जिसका हमें समिकरण निकालना है वो समतल बिंदू 2,1,3 से होकर पास करता है ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि चुकी, चुकी सम्तल, चुकी सम्तल पी, बिंदू, से पास करता है, अब इसे पास करता है, इसका मतलब क्या हुआ, कि जो बिंदू है, समिकरण को संतुष्ट करेगा, जो सम्तल का समिकरण है, तो इसलिए यह हो जाएगा, अब इसका मान हम इसमें पूट करेंगे, एक्स के जगाँ पे दो, य के जगाँ पे वन, जेट के जगाँ पे तीन, ठीक है, तो यह हो जाएगा, प्लस फोर प्लस फोर लेम्डा, और जेट के जगाँ पे क्या आ जाएगा, तो जेट के जगाँ पे तीन आ जाएगा, और माइनस थ्री प्लस ग्यारह लेम्डा, बराबर जीरो, ठीक है, तो यहाँ से लेम्डा का मान निकालेंगे, तो यह हो जाएगा, कितना, दो का दो से गुना करेंगे, चार, और दो का तीन से यह हो गया, छे, और यह हो जाएगा, हमारा, माइनस साथ, और माइनस पाच लेम्डा, और यह हो जाएगा, चार गुने तीन बारा, और यह हो गया, बाराह लेम्डा, और माइनस तीन प्लस, ग्यारह लेम्डा बराबर जीरो, ठीक है, तो यह हो जाएगा तो यह 4 और माइनस 7 कितना हो जाएगा माइनस 3 माइनस 3 और पलस 12 तो माइनस 3 और 12 कितना हो जाएगा यह 9 हो जाएगा और 9 और माइनस 3 तो 9 माइनस 3 कितना हो जाएगा यह 6 हो जाएगा तो यह हो गया 6 और यह 6 लेम्डा माइनस 5 लेम्डा है लेम्डा हो गया 12 लेम्डा है 13 लेम्डा हो गया 13 लेम्डा और प्लस 11 लेम्डा है कितना हो जाएगा तो 13 और प्लस 11 तो यह हो जाएगा 24 लेम्डा तो यह आगया प्लस 24 लेम्डा बराबर 0 ठीक है तो यहां से हो जाएगा 24 लेम्डा बराबर माइनस 6 तो यहां से लेम्डा बराबर आजाएगा हमारा माइनस 6 अपाउन 24 तो यहां से लेमडा कमान क्या आ गया तो यहां से लेमडा कमान आ जायेगा कितना तो यह हो जायेगा माइनस 1 बटे में 4 तो यहां से लेमडा कमान आ गया माइनस 1 बटे में 4 ठीक है तब हम इस लेमडा कमान समी करण 1 में क्या करेंगे रखेंगे तो यह हो जाएगा हमारा हम यहाँ पर लीख देंगे कि समी करण 1 में लेमडा कमान रखने पर समी करण 1 से बतलो अब समी करण 1 में लेमडा कमान हम रख रहें ठीक है तो यह हो जाएगा 2 पलस 3 लेमडा और लेमडा कमाने माइनस एक बटे में 4 इन्टू X माइनस 7 पलस 5 लेम्डा लेम्डा कमान माइनस 1 बटे 4 पलस 4 पलस 4 लेम्डा और यह हो गया इन्टू Z माइनस 3 पलस 11 लेम्डा यह हो गया बराबर 0 ठीक है तो अब हम इसको हल करते हैं तो यह हो जाएगा कितना तो यह हो गया हमारा 2 माइनस 3 बटे में 4 इन्टू X और यह हो जाएगा 7 माइनस 5 बटे में 4 इन्टू Y और यह हो जाएगा यह 4 से तो 4 कट जाएगा ठीक है और 4 माइनस 1 हो गया तो 4 में से घटेगा 3 हो जाएगा तो यह हो गया पलस 3Z और यह हो गया माइनस 3 और यह कितना हो गया तो यह हो गया माइनस एक गुने यह हो जाएगा फिर पलस और यह माइनस पलस मैनस माइनस यह आगे 11 गटे में 4 ठीक है बराबर 0 तो यह हो जाएगा हमारा यहां से कुछ न तो यह हो गया पाच बटे में चार इंटू एक्स यहाँ भी कुछ नहीं है तो वन है यहाँ एलसी अम चार होगा तो यह हो जाएगा सच्चव के 28 और 28 में से 5 गटेगा तो कितना हो जाएगा तेइस तो यह हो गया तेइस अपाउन चार इंटू वाई और यह है 3 जेट और यहाँ भी कुछ नहीं है तो वन है ठीक है तो यह हो जाएगा चार एक का एलसी अम चार और चारतियां 12 तो यह हो गया माइनस 12 और माइनस 11 तो माइनस 12 और माइनस 11 कितना हो जाएगा तो यह हो जाएगा हमारा माइनस 23 हो जाएगा ठीक है तो यह माइनस 23 हो गया माइनस 23 बटे में 4 माइनस 23 बटे में 4 बराबर 0 ठीक है तो यहाँ पर कुछ नहीं है तो इसके भी नीचे 1 है अब हम क्या करेंगे हर का LCM लेंगे तो हर का LCM क्या आ जाएगा 4 आ जाएगा ठीक है 23y और यह हो जाएगा 12z और यह हो जाएगा 23y बराबर 0 ठीक है तो यह हो जाएगा अब चार भाग में ही तो उधर जाएगा तो गुना हम हो जाएगा तो यह आगे आप 5x-23y प्लस बारह जेड माइनस ते इस बराबर जीरो ठीक है तो हमें क्या करना था उस सम्तल का समिकरण ग्याद करना था जो कि दिये हुए दोनों सम्तलों के पर्थिशेदन बिंदू से होकर पास करता है और साथ ही साथ जो बिंदू दिया हुआ है उस से भी होकर गुजरता है तो सम्तल का समिकरण क्या गया नहीं सम्तल को P मान रखा था तो सम्तल P का समिकरण क्या गया 5X-3Y-12Z-3 वराबर 0 तो यही क्या हो जाएगा हमारा फाइनली आनसर हो जाएगा थैंक यू